Hello and welcome back. Market में पिछले दो दिनों से जो बैक टू बैक हम एक मंदी का दौर देख रहे थे, उसमें आज कहीं ना कहीं ब्रेक लगता हुआ नजर आया और मार्केट में आज हमने एक अच्छा खासा एक उछाल देखा है। nifty की अगर बात करें तो nifty में करीब 17,580 के आसपास का क्लोज मिला है, जो कि करीब करीब 90 पॉइंट के आसपास की एक शानदार बढ़त nifty में देखी गई। वही bank nifty में हमने करीब 38,700 के आसपास का क्लोज देखा है, जो कि ऑलमोस्ट एक 400 पॉइंट्स की एक अच्छी बढ़त bank nifty में आज देखी गई। इनफैक्ट सुबह मार्केट जिस तरह से ओपन हुए थे, गैप डाउन ओपनिंग हमको देखने को मिला था और nifty ने सुबह ही करीब 17,350 के नीचे के लेवल्स ओपनिंग में ही टेस्ट कर लिए थे। तो वो देख के ऐसा लग रहा था कि एक और एक वीक वीकनेस वाला सेशन शायद से आज देखने को मिलेगा, लेकिन जिस तरह से सेकंड हाफ में मार्केट ने एक ज़बरदस्त एक रिकवरी दिखाई है, तो वो कहीं ना कहीं दिखाता है कि पिछले दो दिनों से जो शॉर्ट्स मार्केट में डेवलप हुए थे वो कहीं ना कहीं आ, आ, कुछ हद तक स्क्वीज़ होते हुए नजर आए। nifty की अगर प्योरली टेक्निकल्स की बात करें तो nifty में हमने आज nifty का जो 200 डे सॉरी 20 डे मूविंग एवरेज है, तो उसके पास nifty ने सपोर्ट लिया है करीब 17,350 370 इस रेंज में एक अच्छा सपोर्ट nifty का था, वहाँ से एक स्ट्रॉन्ग बाउंस बैक हमको देखने को मिला है। तो ऑन the higher side अभी अगर ये पुल बैक कंटिन्यू होता है तो nifty ने परसों दो दिन पहले जो एक प्राइस गैप क्रिएट किया था करीब 17,710 के आसपास, तो वो एक बार फील करने का अटेम्प्ट nifty कर सकता है और उसके ऊपर फिर देखना पड़ेगा ये पुल बैक कितना सस्टेन होता है। और एक आज के सेशन में एक कैंडलस्टिक फॉर्मेशन जो हमको देखने को मिला है वो एक पियर्सिंग पैटर्न फॉर्मेशन प्योरली ये दो कैंडल्स पे अगर हम नज़र डालें तो इसको पियर्सिंग पैटर्न कहते हैं और ये एक बुलिश रिवर्सल का सिग्नल होता है। तो नेट नेट एक अच्छा सेटअप आज के स्ट्रॉन्ग क्लोज के बाद देखने को मिल रहा है। और इमीडिएट nifty के अगर हम सपोर्ट की बात करें तो ऑन the lower side हमको 17,300, 17,350 से एक अच्छा सपोर्ट nifty के लिए बना रहेगा। ऑन the higher side जैसा मैंने कहा कि 17,710 के आसपास पहला रेजिस्टेंस आएगा और दूसरा रेजिस्टेंस करीब 17,800 के आसपास आएगा। तो ये on the higher side Nifty के लिए रेजिस्टेंस बने रहेंगे। bank nifty की अगर बात करें तो bank nifty में भी हमने एक अच्छा बड़ा एक उछाल आज देखा और एक एक तरह से कह सकते हैं बुलिश एनगल्फिंग टाइप का एक फॉर्मेशन ये कैंडलस्टिक में हमको आज अगर ये दो कैंडल्स पे हम नज़र डालें तो वहाँ पे हमको देखने को मिल रहा है, तो जो कि एक अच्छा पॉजिटिव एक फॉर्मेशन है। और nifty की तरह bank nifty ने भी अपने ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के आसपास एक अच्छा सपोर्ट लिया है। सुबह bank nifty ने करीब करीब सत्रह thirty seven thousand nine fifty के आसपास के लोज बनाए थे और वहाँ से एक अच्छी खासी रिकवरी हमको सेकंड हाफ में देखने को मिली और अल्टीमेटली bank nifty को हमने करीब करीब thirty eight thousand seven hundred के आसपास आके क्लोज होते हुए देखा है। तो एक अच्छा पॉजिटिव एक फॉर्मेशन आज के सेशन की वजह से, एक स्ट्रॉन्ग सेशन की वजह से देखने को मिला है। तो ये पुल बैक अगर अभी कंटिन्यू रहता है तो bank nifty के लिए पहला जो एक प्रॉबेबल रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है वो thirty eight thirty nine thousand three hundred के आसपास bank nifty के लिए रेजिस्टेंस है। और उसके आगे फिर देखना पड़ेगा ये किस तरह से सस्टेन करता है। लेकिन इमीडिएट अगर हम बात करें bank nifty के रेजिस्टेंस की तो thirty nine thousand three hundred के आसपास है। ऑन द लोअर साइड जैसा मैंने कहा कि ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के आसपास bank nifty ने आज जो लोज बनाए तो thirty seven thirty seven thousand nine fifty, thirty eight thousand, ये ऑन द लोअर साइड एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट bank nifty के लिए बना रहेगा। ब्रॉडर चार्ट पे अभी भी कहीं भी ट्रेंड वाइज कोई वीकनेस नहीं है। हम देख सकते हैं एवरेजेस क्लियरली फाइव, थर्टीन और ट्वेंटी डेज मूविंग एवरेज अभी भी अच्छे खासे पॉजिटिवली प्लेस्ड है और इसमें अभी भी थोड़ा सेपरेशन देखने को मिल रहा है। तो ऐसा नहीं कि बुल्स ने कम्प्लीटली गिव अप किया है पिछले दो दिन में, लेकिन तो एक, एक हल्का सा एक जो मोमेंटम में एक पॉज आया है उसकी वजह से शायद मार्केट थोड़ा और समय लेगा फिर से ऊपर की ओर रुख करने के लिए। तो इन द मीन टाइम देखते हैं किस तरह से खबरें निकल के आती है, न्यूज़ फ्लो भी मैटर करेगा अभी आने वाले कुछ दिनों के लिए। तो टेक्निकली स्पीकिंग nifty और bank nifty दोनों ही अच्छे खासे पॉजिटिव सेटअप में कन्वर्ट होते हुए आज नजर आए आज की इस शानदार बढ़त के बाद। और जैसा मैंने कहा कि ट्वेंटी डेज मूविंग एवरेज दोनों इंडाइसेस के लिए एक वेरी शॉर्ट टर्म में एक सपोर्ट बना रहेगा।